नमस्कार सातियों बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे सुटूप चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले इंग्लिस एंड फोरें लेंग्वेज यूनिसिटी के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे बीए होनर्स की कितनी फीस लगती है और एमे के लिए यहाँ पर कितनी फीस लगती है यानि कि बीए होनर्स में आपकी जो है यहाँ पर टोटल फीस कितनी लगती है सभी इसमें हम काउंट करके आपको बताने वाले है इसके साथ ही एमे यानि कि जो पर नए हो तो इसी परकार के वीडियो देखने के लिए इसी परकार की जानकारी देखने के लिए अब हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों तो चलिए अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि दू हम यहां पर जो सब से पहले बीए की बात करेंगे बीए होनर्स ज्याहं उस्तो फोरन लेंग्वेज की लिए यह आप यहां से करते हो तो यहां पर आपकी टोटल कीतनी फीस लगी दोस्तों एक चीज में आपो यहां पर बता दूंकि यहां पर कैटिगरी वाइस डिव फीस आपके लगती है joining के time और यहाँ पर देखिए obesity category प्लस S.E.S.T. and physical handicap तीनों के लिए यहाँ पर same रखा गया है यहाँ पर 105 सी रुपे जहां दोस्तों 105 सी रुपे आपके लगेंगे तीनों ही category के अंदर जो फीस बिल्कुल सेम रखी गई है उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर है tuition fees तो देखिए tuition fees आप जो आपकी लगती है वो per semester यान की semester के इसाब से इसमें लगती है जितनी आपके semester होंगे उतनी फीस आपकी हर बार्फ लगेगी तो देखिए यहाँ पर OBC and आपकी जो है general category जी है दोस्तों general category plus OBC and SEST इन दोनों के यहाँ पर सेम रखी गई है यह 335 रुपे 335 रुपे आपके यहाँ पर लगेंगे and physical handicap के लिए इसका कोई परावदान यहाँ पर नहीं रखा गया दूस्तों उसके बाद हम यहाँ पर बात करते है लाइब्रेरी की फीस दिया दूस्तों लाइब्रेरी की भी यहाँ पर फीस लगती है और यह भी जो है पर सेमेस्टर के हिसाब से लगती है तो यहाँ पर देखिए जनरल एंड ओबीशी कर्टिकरी के लिए 200 रुपे का परावदान है वहीं सेस्ट के लिए भी यहाँ पर 200 रुपे का परावदान रखा गया है और फीजिकल हंडिकेप के लिए इसका कोई परावदान यहाँ पर शोर नहीं किया गया है उसके बाद देखिए यहाँ पर evaluation fees की बात करते हैं दोस्तों एजामिनीस्टीस देखें यहां पर और विशी Category & The General category के लिए 240 रुपई रखे गए है वहीं सट के लिए भी 240 रुपई ही रखे गए है लेकिन यहां पर फिजिकल हेंडिकेप के लिए इसका कोई प्रावदान यह पर शोर नहीं किया गया है उसके बाद देखी यहाँ पर आपका grade card यह grade card की जो fees है यह भी जो आपकी पर semester के इसाब से लगती है तो यहाँ पर तीनों ही category यानि कि ओबिशी एंड जनरल category SC, ST category और physical handicap तीनों के लिए सम्मान रखा गया है 60 रूपे, 60 रूपे and 60 रूपे ठीक है तीनों के मतलब हर category के आपके 60 रूपे लगेंगे चाहिए आप SC के student हो, चाहिए STK हो, चाहिए OBC जनरल के student हो, तो आपके कितने लगेंगे 60 रूपे यहाँ पर लगेंगे वहीं दोस्तों हम बात करते हैं आपकी जो है यह identity card की मैंने आपको उपर वाली जो फीस बताईए यह grade card की बताईए ठीक है अब हम बात करते है identity card की ठीक है यहाँ पर तो इसकी देखिए तीनों के अंदर सेम रखी गई है 300 रूपे, जनरल एंड ओबिशी की SCST की 300 रूपे और physical handicap की भी यहाँ पर 300 रूपे, तो यहाँ पर तीनों को सम्मान रखा गया है और 300 रूपे की फीस रखी गई है उसके बाद देखिए आपकी जो है medical faculty के लिए जो आपकी फीस लगती है यह देखिए पर year की लगती है semester के साब से नहीं लगती है यहाँ पर यह पर year के साब से लगती है यहाँ पर आप देख सकते हो यानि की एक साल के तो यहाँ पर 440 रूपे general and OBC से लिए जाएंगे 440 रूपे वही SCST के student से लिए जाएंगे 440 रूपे and physical handicap के लिए भी यहाँ से 440 रूपे ही लिए जाएंगे ठीक है दोस्तों इतना आपके समझ आया उसके बाद देखिए library के लिए ठीक है तो library deposit at the time of joining joining के time यह आपको दोस्तों refund नहीं की जाएगी आपर लिखा sorry यह आपको refund की जाएगी ठीक है यह refund भी की जाएगी तो इसमें देखिए आपके 125 रुपए 125 रुपए आपके है sendral and obesity category वही देखिए csd के लिए 125 रुपए रखे end physical handicap के लिए 125 रुपए यहाँ पर रखे गये यह दुस्तों 125 रुपए रखे गए तो यहाँ पर total मिला के हम देखिए तो जैसे की joy है जनरिल and obc category लिए यहां पर 3450 रुपए जियां दूस्त 3455 के करीब यहां पर पढ़ता है वहीं SCST के लिए 2625 रुपए के आसपास यहां पर पढ़ता है and physical handicap का यदि हम देखे तो यहां पर 1850 रुपए के आसपास पढ़ता है दूस्तों यह हमने आपको बताया भी ये के according ठीक है भी ये होनर्स foreign language के according यह दिया आप यहां पर admission लेते हो तो उसके इसाफ से ये fees आपकी लगेगी आप यहां पर और notice कर सकते हो ये जो fees structure है ये भी ये होनर्स के लिए है ठीक है इंग्लीज यानि कि foreign language में जो student admission ले रहा है उनके लिए ठीक है भी ये होनर्स इंग्लीज और भी ये foreign language के लिए तो दोस्तों ये हमने आपको बताया भी ये होनर्स के लिए अब हम चलते है अमेग पर ठीक है जो अमेग का यहां पर आपके जो semester होता है तो इसमें जैसे कि आपका आ जाता है में आ जाता है ठीक है और इसमें यहां पर आपका में आएगा यहां पर इस university के according ठीक है वैसे अमेशी वगगरा भी इसमें आते हैं लेकिन यहां पर हम बात करेंगे में ठीक है यहां पर English का कोर्स है उसके अलावा हिंदी से भी जो यहां से एम में कर सकते हो तो हम चलिए देखते हैं कितनी कि फीज आप पर आपकी रखी तो देखिए रिजिस्टेशन की जो फीज है वो बिल्कुल सेम है जैसे की बीए के अंदर लगती है बीए ओनर के लिए एक सुप पिछे सुरू पर डिवाइड इसका डिवाइडिशन किया था बिल्कुल सेम तु सेम यहां पर रहने वाला देखिए औबशी एंड जन्रल गक्रेगरी स्सी एंड से इसके अंदर फीजिकल हैंडिडिगेप जो इस तर पर अते हैं ठीकर तो इस तरह से तीनों को सेम उसी कटेगरी के इंदर डिवाइड किया गए तो यहाँ पर देखिए रेजिस्टेशन की जो फीस है वो एक सू पिछे सी रूपे सेम वही है उसके बाद ट्यूशन की फीस देखिए यहाँ पर S.C.S.T यह सुरी पहले हम देख लेते हैं ओबीशी और जनरल कर्टेगरी के यहाँ पर 500 रूपे रखे गये है तो एंड फीजिकल एंडिकेप के लिए यहाँ पर कोई शौ नहीं किया गया है। लाइबरी की फीस देखिए यहाँ पर 200 रूपे है ओबीशी और जनरल कर्टेगरी दोनों के लिए हैं एके एस्च इटी के लिए भी दो सुरू रूप aye है और है ओगनीशन sorry पर बा इसके अलाव यहां पर physical handicap के लिए इसका कोई प्राफदान यहां पर हमें दिखाई नहीं देता है उसके बाद देखिए हम यहां पर बात करते है ग्रेड कार्ड की ठीक है दूसरों जिस तरह से भी होनर्स के अंदर हमने आपको बता है तो same way process यहां पर है तो यहां पर देखि इसके अलवा आप जो है physical handicap है तो भी आपसे जो है 60 रुपे लिए जाएंगे उसके बाद देखिए उपर हमने आपको बताया grade कार्ड के बारे में अब हम आपको बताते है आइडेंटिक कार्ड के फैरम ठीक है तो इसकी 300 रुपे सेम वही process है 300 रुपे आपसे लिए जाएं दोउस्तों यहां पकी लगती है यहां पर जो है एक साल के लिए ठीक है एक साल के लिए आपकी यह लगे लिए तो इसके अंदर आपके 440 रुपे का प्रावदान रखा गया है 440 रुपे का तीनों क्रीशी के नंदर ओभी कि ये राथ फिर के तो इस तरह से ज्यादा हो रहे है लेकिन यहां पर मैं इस सबसे आपको बता रहे होंगे फिर देखिए इसमें जो टोटल फीस आपकी यानि की लगेगी कितनी फीस लगेगी मैं आपको बता दू तो यहाँ पर 3860 रुपे यहाँ दूसरो 3860 रुपे आपके लगेंगे ओबिशी और जनरल के टिकरी के अंतर वहीं बात करें सेस्टी के तो सेस्टी के लगने वाले है 2790 रुपे यहाँ दूसरो 2790 रुपे आपके यहाँ पर लगने वाले है यहाँ फीजिकल हेंडिकेप की बात करें अकोडिंग टू यह प्रोस्पेक्ट ठीक है 2020 के लिए जो यह प्रोस्पेक्ट जा रही हुए प्रोस्पेक्ट जो जा रही हुए उसके अकोडिंग तो आई होप कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया पूरी इंफोर्मेशन आपके समझ आई फिर भी कोई डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट वोक्स में कमेंट करिएगा और आपको यह नोटिफिक्शन चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाए प्लाम्ट टुओा dürfen कमेंटे हो यह तो सहां कर कि अपको यह वीडियोर प्लाम भीडियोर आपको जाएं